हेलो फ्रेंड, jyoti ki phulwari में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रजनीगंधा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है जो आने वाले गर्मियों में बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग देखने को मिलेगा। अगर आप लोग इसे अपने गार्डन में इस टाइम लाकर ऐड करेंगे तो, तो या आपके गार्डन में रजनीगंधा का प्लांट ऑलरेडी है तो ये टाइम है उसको फर्टिलाइज़ करने का, रीपॉट करने का। तो अगर रूट बॉन्ड हो गया है आपका प्लांटर में रजनीगंधा का पौधा तो ये टाइम है रीपॉट कर ले अच्छे से, कौन सा फर्टिलाइज़र दे कि आने वाले टाइम में आपको बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग देखने को मिले। तो देखिए, मैं आज अपने पौधे की रिपोर्टिंग कर रही हूँ। तो ये पूरा री रूट बॉन्ड हो गया है, घास फूस उग गए। तो इस इस टाइम पर हमें इसकी केयर कर लेनी है ताकि बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग आगे चलकर हमें देखने को मिले। तो ये मेरा पौधा है, तो विंटर में ये डॉर्मेंट हो जाता है। तो देखिए, इसके ये बल्ब हैं इस तरह से दिख रहे हैं और इसमें तुलसी का भी पौधा उग आया था तो मुझे उसको भी हटाना है। तो ऊपर से तो मैंने कट कर दी है और ये सारे इसके बल्ब हैं। तो बल्ब वाले पौधे में गुड़ाई करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि अगर हम लोग गुड़ाई करेंगे, बल्ब में खरोंच लग गया तो बल्ब ख़राब हो जाता है। तो इस तरह से देखिए मैं निकालने की कोशिश कर रही हूँ। तो आप लोग इस तरह से देखिए, ये टाइम है, आपके पास पौधा है तो आप भी उसे फर्टिलाइज़ कर ले जैसे मैं कर रही हूँ, या नर्सरी से अगर आप बल्ब ख़रीद कर लाए हैं तो उसे कौन सी फर्टिलाइज़र देकर लगाना है, तो सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो बने रहिए इस वीडियो पर। तो पॉट तो बहुत ही मुश्किल हो रहा था निकालने के लिए मुझे, तो मैं इसको पहले तो ऊपर से कट कर देती हूँ ताकि मैं पॉट को पलट पाऊँ। ये तुलसी का पौधा था और उसके बाद पलट कर ठोक कर धीरे धीरे टैप टैप करके ठोक कर और बहुत ही आसानी से देखिए ये निकल गया। और पूरा देखिए प्लांटर मेरा रूट बॉन्ड हो गया था और तुलसी का भी इसमें जड़ मिक्स है। तो बहुत ही अच्छी सॉइल देकर मैंने लगाई थी, भुरभुरी सॉइल थी पूरी। कभी भी बल्बस पौधा आप लगाएं तो उसे फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र दें और भुरभुरी सॉइल रखें, उसमें रेत की मात्रा अधिक रखें ताकि कभी गलती से ओवर वाटरिंग हो भी जाए तो पानी बहुत ही ईज़िली ड्रेन आउट हो जाए। तो देखिए इस तरह से मिट्टी मेरी काफ़ी अच्छी थी, इसीलिए मुझे बहुत मशक्क़त नहीं करना पड़ा इनको अलग करने के लिए, पॉट से भी ईज़िली निकल गया। तो देखिए किस तरह से ये बल्ब मल्टीप्लाई होते हैं और कोन लिए कोन नुमा शेप इसमें इसके बल्ब होता है और सभी एक दूसरे से एकदम चिपके होते हैं। तो धीरे धीरे कर कर मिट्टी को ढीली कर लेनी है अच्छे से और बल्ब को सावधानी पूर्वक निकाल लेना है। तो इस तरह से एक बल्ब आप लाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा बल्बस प्लांट मल्टीप्लाई होता है और बहुत ही फ़ायदा रहता है हमें। एक बल्ब लाने से उसमें कई कई हज़ारों हज़ारों बल्ब रेडी हो जाते हैं। इस तरह अलग कर कर हम लोग किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं। तो ये इस तरह से इसके बल्ब देखने को होती है दोस्तों, आप लोग देख लें रजनीगंधा के बल्ब को। तो अब इसकी अच्छी सी सॉइल मैं बनाऊंगी। पहले तो मैं सारे बल्ब को एक एक कर कर अलग कर ले रही हूँ और इस तरह से ये किसी को मुझे देना है इसीलिए अलग किया, वरना आप बहुत ज़्यादा अलग नहीं करेंगे। और रूट जितने एक्स्ट्रा दिख रहे हैं उसको भी प्रूनिंग कर लेना है। तो सबसे पहले जो मेरी सॉइल थी उसमें मैंने सैंड वगैरह अच्छे से मिक्स किया ही हुआ था, तो फंगिसाइड दे दिया और थोड़ी सी इसमें मैंने बर्मी कंपोस्ट भी ऐड कर दी है। उसके बाद दोस्तों इसमें मैं सी वीड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ग्रैन्यूल्स डाल रही हूँ। और सबसे ज़रूरी, कोई भी बल्बस प्लांट आप रीपॉट करें तो उसमें आप लोग फॉस्फोरस रिच फर्टिलाइज़र ज़रूर दें और नीम खली देना भी ज़रूरी है ताकि कोई भी फंगस वगैरह ना लगे आपके बल्ब में। तो नीम खली आप एक चम्मच दे दें आपका प्लांटर का हिसाब से, प्लांटर जितना बड़ा हो उसे क्वांटिटी बढ़ाएं। और पॉट के हिसाब से भी बोन मील या कोई भी कंपोस्ट या फर्टिलाइज़र लेते हैं, पॉट और प्लांट के हिसाब से हमें देना है। तो मेरा जितना बल्ब है और पॉट के हिसाब से एक से डेढ़ स्पून स्टीम बोन मिल दी है, जिससे कि फास्फोरस और कैल्शियम की पूर्ति हो पाए। कैल्शियम पौधे में स्ट्रेंथ देता है और फास्फोरस बल्बस प्लांट की ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होती है। तो इस तरह से पॉट में ठिकरियाँ जमा देना है ड्रेनेज होल के ऊपर और सारे पॉट में मिट्टी को फिलअप कर लेना है अच्छे से। पहले एक लेयर देकर थोड़ी उसकी प्लेन कर लेंगे हम लोग, हाथों से लेवलिंग कर लेंगे, उसके बाद पूरी पॉट को फिलअप हम लोग कर देंगे। तो वर्मी कंपोस्ट से सारे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की पूर्ति होगी। नीम खली एंटी फंगल का काम करता है, फंगिसाइड दिया है ताकि कोई भी एक्स्ट्रा केयर हो जाए और फंगस वाला कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो इस तरह से और गार्डन सॉइल और रेत एकदम बराबर मात्रा में दीजिएगा, जिससे कि बहुत ही भुरभुरी सॉइल बने। जैसे कि आप अगर दो कटोरी मिट्टी दे रहे हैं तो दो कटोरी आपको उसमें नदी की रेत यानी कि रिवर सैंड मिलाना है दोस्तों। तो इस तरह से पॉट फिलअप करने के बाद इसमें वाटरिंग कर दीजिए अच्छे से, पूरी पॉट को गीला कर दीजिए अच्छे से। और फिर उसमें देखिए पानी कितने अच्छे से निकल गया। और अपने बल्ब को जितने भी रूट निकले हुए हैं एक्स्ट्रा उसकी रूट प्रूनिंग कर दे, यानी कि बल्ब बल्ब से जितनी भी ये रूट्स निकल रहे हैं पुराने, इन रूट्स को प्रूनिंग कर दे। उसके बाद आप लगाएं तो काफ़ी जल्दी ये ग्रोथ पकड़ेगा, बहुत ही अच्छे से ग्रोथ होगी। देखिए इस तरह से रूट की छटाई हमें कर देनी है और ध्यान से करना है कि हमारा बल्ब कटिंग ना हो जाए रूट के साथ। तो बहुत ही ध्यानपूर्वक ये काम करें, रूट को छटाई कर कर हटा लें। और ये जो बल्ब का ढेर आप देख रहे हैं ना, गुच्छा बल्ब का, इसको अलग करेंगे तो बहुत सारा बल्ब मिल जाएगा। लेकिन जो बड़ा और हेल्दी बल्ब है, जितना पुराना बल्ब है, फ्लावरिंग उसी बल्ब में होगी। और छोटे-छोटे जो बेबी बल्ब्स हैं वो नेक्स्ट ईयर उसमें ब्लूमिंग होगी। तो इस तरह से अच्छे से छटाई कर लेना है और उसके बाद इसको मैं मिट्टी में लगा दूँगी।
दोस्तों, इतनी रूट्स निकली है और अब मैं गड्ढा बनाकर इन बल्ब को इस मिट्टी में लगा दूँगी और जितने छोटे छोटे बल्ब्स हैं उनको भी मैं थोड़ी दूरी पर लगा दूँगी ताकि जो नया बल्ब मिले उसको भी बढ़ने का मौका मिले, क्योंकि भीतर भीतर ये बहुत सारे बल्ब्स प्रोड्यूस करते रहता है। तो थोड़ी स्पेस बनाकर हमें रख लेनी है और जितना बल्ब निकला है सबको फिर से एक ही पॉट में नहीं लगाना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और कुछ बल्ब निकाल कर रख लें, किसी को दे दें, तो फिर नेक्स्ट ईयर हमें और भी बल्ब पॉट खाली रहेंगे तो और, और भी बल्ब इसमें मल्टीप्लाई होते रहेगा। बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होता है ये। कोई भी बल्ब वाला पौधा, एक बल्ब लाइए उससे ढेरों ढेरों हज़ारों बल्ब बन सकते हैं और कई पॉट हम लोग रेडी कर सकते हैं। तो इस तरह से एक एक करके सारे बल्ब को लगा दीजिए और फिर ऊपर से थोड़ी सॉइल मैं दे दूँगी ताकि बहुत ही अच्छी ग्रोथ निकल कर आने वाले टाइम में मेरे पौधे की हो और बहुत ही अच्छी हेवी ज़बरदस्त ब्लूमिंग देखने को मिले। तो इस तरह से मैंने रिपोर्ट कर दी दोस्तों। आशा करती हूँ वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव हो। चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। तो इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। तो take care, till then bye bye, thanks for watching, go with green, happy gardening. और फिर अब इसमें वाटरिंग अच्छे से कर देना है और अभी इसको दो दिन शेड वाली जगह पे रखें और फिर इसे फुल डे की सनलाइट में निकाल दें दोस्तों। Bye, happy gardening.